हलो स्टुडेंट्स वेलकम टू में चैनल दिस इज रोशन सर्मैक्स चलिया मैडिया स्टूडेंट्स नाइंथ क्लास वेरी इंपोर्टन्ट क्वेशन्स अप्रूड करता हूं एसे टू के लिए अच्छी तरह प्रैक्टिस करके जाएए क्योंकि आप सभी जानते हैं सिंगल पेपर यह सिस्टम कर दिया गया है तो सरे बस ज्यादा है और पेपर एक है चलिए हम देखते हैं फॉस्ट चैप्टर वन में चैप्टर वन रियल नंबर इस चैप्टर में यहां से सिक्स्ट में फॉस्ट विट है एट वाला कंप्लेट आपको प्रैक्टिस करना है और नाइंत भी है टैंत में फॉस्ट विट आपको प्रैक्टिस करना है नेक्स्ट आते हैं सेगंड चैप्टर इस वाले चैप्टर में यहां एक्सरसाइज 2.1 में सिक्स्ट विट है और यह example अच्छी तरह practice करना है यह भी example practice किजिए और exercise 2.2 में first question और यहां से कोई एक bit आप practice कर सकते हैं यहां से fourth में first bit और यहां से sixth वाला practice करना है आपको next chapter में आते हैं exercise 1.1 के यह थोड़ा इसलिए यह 1.1 में यह 2 questions आपको practice करना है फॉस्ट exercise के चलिए बात है next exercise देखके आपको practice करना है क्यूंकि रीडर में app pages आगे पीछे है इसलिए next अगर आप देखेंगे हम तो exercise 2.3 यहां से second वाला और यहां से fourth यहां से आप ले लिजे और यहां से देजे 9th question इसके बाद आते हैं next 2.4 इस वारे chapter में यहां से third 6th 8th और 9th और next question में आते हैं next exercise 2.5 इस वाले में यहां से first second में third bit है यहां से fifth में first bit है यहां से sixth question और यहां से tenth में 11th question है 12th और 13th भी है यहां पर next third element geometry इस वाले में यह आपको euclid element geometry आपको पढ़ना होगा euclid element geometry इसके अंदर यह आपको याद करना है रक्सी तरह और next अगर questions में आएंगे तो exercise 3.1 इस वाले exercise में यहां से तर्ड फिफ्ट एइट यहां से 10th equation आपको practice करना है नेक्स्ट लाइन आंगर्स फोर्थी चैप्टर इस वाले चैप्टर में exercise 4.1 second practice करना है अच्छी तरह आपको उसके बाद आते ही next exercise cure exercise 4.2 यह फोर्स्ट आप अच्छी तरह practice किजिए और यहां से आप ले सकते हैं 30 question और यहां से ले सकते हैं 6th question उसी तरह next आएंगे हम 4.3 इस वाले में यह फोर्स्ट यहां से 4th और उसी तरह इस तरह देखेंगे 6th question, 7th question यह 9th और 10th भी आपको practice करना है और back side 15 यहां से 16 यह अच्छी तरह practice करना है उसी तरह आते हैं next question के और 4.4 यहां पर 1st bit, 2nd bit यहां से 3rd question यहां से 5th question यहां से 9th और उसी तरह back side में यह 12th भी आपको practice करना है यहां से 16th भी आपको practice करना है next आते हैं coordinate geometry, 6th chapter इस chapter में आपको practice करना है 5.2 यह first वाले, यह points आपको याद करना है यहां से 4th में यहां से graph से आपको solve करना है यहां practice करना है next आते हैं exercise 5.3 इस वाले में 2nd और 4th और उसी तरह यहां पर 8 और यहां से 10th next आते हैं 6th chapter इस chapter के और अगर अगर आप जाएंगे आप तो 6.1 में 2nd question और 6.2 में 1st bit, 2nd में 2nd bit है, 3rd question है, यह 4th question है next आप आप आएंगे 6.3 इस वाले में 4th bit है, यह 2nd आपको practice करना है यह 3rd भी आपको practice करना है, next आते हैं 6.4 इस वाले exercise में 2nd और 3rd आपको practice करना है यहां से 5th, यहां से 8, यहां से 9th उसी तरह exercise 6.5 इसके अंदर कोई भी नहीं next triangle 7th chapter में इस वाले chapter में 7.1 में यह 1st question है, यहां से 3rd question यहां से 4th question और यहां से 6th question और यहां से 9th question next 7.2 यहां से 1st और यह 3rd यहां से 5th next exercise में आते हैं 7.3 इस वाले में यह 2nd question है, यहां से 5th question है next आते हैं 7.4 यह 3rd यहां से 5th next chapter quarter letters इस वाले chapter ने, next exercise में अगर चेक करेंगे हम, तो exercise 8.3 फर्स्ट फोर्थ और यहां से 6th और इस तरफ से 8 भी next आते हैं 8.4 फर्स्ट फोर्थ और 6th, next statistics 9th chapter इस वाले chapter 9.1 में यह 1st भी आपको practice करना है यहां से 5th भी आपको practice करना है graph next आते हैं यहां पर 9.2 यह 1st यहां से 3rd और उसी तरह यहां से 6th next आते हैं surface area and volume इस chapter में 10.1 if second है, third है, यहां से 7th next 10.2 में second और third और यहां से 8 next 10.3 इस वाले में first second और यहां से 6th और इस तरह से 7th और 8 next आते हैं 10.4 में यह 1st, third, fifth, sixth और यहां से 10th next आते हैं area's में, area's में यहां से देखी, यह 1st question 11.1 में यहां से third, यहां से fourth और 11.2 में, यहां से first और यहां से third 11.3 यहां पर fourth और यहां पर sixth और यहां से ninth next आते हैं circles इस वाले chapter में आपको मिलेंगे यह दो first, second, third यहां पर यहां से इसके अंदर 12.3 में, first में, third bit है, यहां से एक fifth question है और 12.4 में, first है, यहां से और यहां से eight question है next 12.5 में, एक first second bit geometrical construction, इस वाले chapter में से यहां से आपको लेना है, first or second, 13.2 में probability, एक इसके अंदर बहुत सारे examples आप पढ़के जाएए, ए probability एक अच्छा chapter है, और इसके अंदर यह examples पूरे, first, second, third जितरे भी examples होते हैं, पढ़ लिजी, अगर यहां से ले लें, first है, यहां से, यहां से third है, यह questions है, उसी तरह exercise 15.1 भी आप check करके जा सकते हो, तो यह था ninth class का all the best सभी students,